अस्सलाम वालेकुम viewers, hope you are doing well. So आज मैं आप लोगों के लिए ट्राउज़र का बहुत ही प्यारा सा स्टाइलिश design लेकर आई हूँ। इस design को बनाने के लिए मैंने trouser की फ्रंट और बैक साइड ली है। जैसे हम फ्रंट साइड की चौड़ाई कम रखते हैं तो हमने ढाई इंच चौड़ाई ज़्यादा रखनी है design बनाने के लिए, और लेंथ हमने नॉर्मल ही रखनी है दोनों साइड की। सबसे पहले ये मैंने बुकरम का पीस लिया है, इसकी लेंथ इस तरह से मैंने नौ इंच रखी है और इसकी विड्थ है साढ़े तीन इंच। अब इसको हम डबल करेंगे, डबल करके इस पर मार्क करेंगे। ये मैंने बुकरम का एक और पीस लिया है, इस पर हम चौड़ाई की साइड पर हाफ इंच से थोड़ा सा ज़्यादा पर मार्क करेंगे। यहाँ पर हमने राउंड शेप बनानी है, ये देखें ऐसे। अब इसको हम कट कर लेंगे। जैसे मैंने बुकरम पर इसको कट किया है, सेम इसी तरह से मैंने हार्ड पेपर पर राउंड शेप को कट किया हुआ है, ये ये वाली। इस तरह से ये देखिए वन पॉइंट थ्री इंचीज़ है ये। अब हम इस बुकरम पर मार्क करेंगे। इस तरह से हमने दो इंच पर मार्क करना है। यहाँ पर मार्क करने के बाद अब इस मार्क को हम हल्की सी गुलाई में इस तरह से लेकर आएंगे यहाँ तक। अब यहाँ बुकरम को हम कट कर देंगे यहाँ से। देखें इस शेप में हमने बुकरम को कट करना है। अब बुकरम को डबल करके इस राउंड कट को भी ऐसे डबल करके यहाँ पर ये देखें रखना है और बुकरम के ऊपर मार्क करते जाना है। एक मार्क करने के बाद अब राउंड शेप को खोलकर हमने ऐसे रख कर मार्क करना है। इस तरह से मैंने मार्क कर लिया है। अब इसके बाद हम बुकरम को कट कर लेंगे। बुकरम को कट करने के बाद इसको आखिर से ये देखें यहाँ पर इस शेप में कट करना है। इसको कट करने के बाद ये मैंने बुकरम की स्ट्रिप कट की है एक इंच चौड़ी। अब इन दोनों को हम trouser के साथ के एक्स्ट्रा फैब्रिक पर पेस्ट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको पेस्ट कर लिया है। अब इसको पेस्ट करने के बाद यहाँ पर हम कट लगाएंगे। अब इस एक्स्ट्रा फैब्रिक को बुकरम की तरफ फोल्ड करके हमने stitch करना है। इस तरह से देखिए मैंने अंदर वाली साइड से फैब्रिक को stitch कर लिया है। अब ये मैंने अपने trouser का फ्रंट साइड लिया है, इसके ऊपर हम इस design को रखेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने design को रखना है। इसको हम सेट करके रखेंगे। फ्रंट साइड पर मैंने ये वाला design बनाना है। इसके लिए मैंने फ्रंट साइड ढाई इंच ज़्यादा रखी है। आप लोग याद रखिएगा ढाई इंच ज़्यादा हमने फ्रंट साइड रखनी है बैक साइड से। अब इसको हम पिंस के साथ कवर कर लेंगे। बुकरम को कवर करने के बाद बुकरम के साथ साथ से stitch करना यहाँ से ये देखें ऐसे स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल हमने बुकरम के साथ साथ सिलाई लगानी है। ऐसा design आप लोग अपनी स्लीव पर भी बना सकते हैं।
ये देखिए, इस तरह से मैंने बुकरम के साथ साथ से stitch कर लिया है। इसको stitch करने के बाद अब यहाँ से ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है बाहर वाली साइड से, इसको हम कट कर देंगे। फैब्रिक को कट करने के बाद सारे कॉर्नर्स में हम नोचिस लगा लेंगे। यहाँ पर नोचिस लगाने के बाद इस design को हम रॉन्ग साइड पर ऐसे फोल्ड कर देंगे। इस तरह से फोल्ड करने के बाद हम अपने पांचे को प्रेस करेंगे। ये देखिए, मैंने अपने पांचे को प्रेस कर लिया है और यहाँ से ही मैंने जो ढाई इंच साइड से एक्स्ट्रा लिया था फैब्रिक, इसको हम ये देखेंगे ढाई इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक है, इसको हम बाद में कट करेंगे। अब इसके बाद ये मैंने अपनी बैक साइड ली है, इसके ऊपर हमने पिनटेक्स डालने हैं। ऐसे बारीक बारीक हमने काफ़ी सारे इस पर पिनटेक्स डाल लेने हैं। एक मैंने पिनटेक्स डाल लिया है। यहाँ पर ये देखिए, मैंने काफ़ी सारे पिनटेक्स डाल लिए हैं। अब ये मैंने एक्स्ट्रा पट्टी ली है, इस पट्टी को हम एक साइड से फोल्ड करके पांचे पर यहाँ पर रखेंगे और stitch कर लेंगे। इसकी भी लेंथ हमने नॉर्मल ही रखनी है, क्योंकि ये मैंने एक्स्ट्रा पट्टी को नीचे रखकर stitch किया है तो हमारी लेंथ कम नहीं होगी। अब इस पट्टी को रॉन्ग साइड पर फोल्ड करके हैंड stitch कर लेंगे। देखिए मैंने कर लिया है। अब इसके बाद ये मैंने अपनी फ्रंट साइड ली है, इसको फ्रंट साइड को हमने थोड़ा सा नीचे बढ़ाकर stitch करना है और इस फैब्रिक को ये देखें बाहर वाली साइड पर ऐसे फोल्ड कर देंगे। बाद में यहाँ से stitch करने के बाद उसको हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। इसके ऊपर ऐसे रखकर यहाँ से stitch करेंगे। ऐसे हमने थोड़ा बढ़ाकर stitch करना है फ्रंट साइड को। अब ये सिलाई लगाने के बाद जो मैंने ढाई इंच कपड़ा ज़्यादा लिया था उसको हम ऊपर से कट कर देंगे। ये सिलाई हमने ऊपर तक लगानी है।
ये लास्ट में देखिए मैंने अपने design को रेडी कर लिया है। इस तरह से मैंने यहाँ पर पर्स को भी हैंड stitch किया है। तो कैसा लगा आपको ये मेरा stylish design? देखिए बनने के बाद कितना Beautiful लग रहा है। तो अगर आपको ये मेरा design अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को Like कर दें और हमारे चैनल को Subscribe करें। Thank you.